नमुश्कार में अप्रिया धराधर तीस खबरों में आपका स्वागत है चले जानते हैं देश प्रदेश की अब तक की प्रमुख खबरों को अंतराष्ट्रे क्रिकेट परिसद ने आगामी T20 विश्व कप में भाग लेने वाले देश के UAE में टूर्णामेंट के लिए 15 खिलाडियों और 8 अधिकारियों को लानी के रुमती दी है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ट के एक अधिकारी ने शुकरवार को इसकी पुष्टी की विश्व स्वास संगठर ने तीन दवाईयों का अंतराष्ट्रे ट्रायल शुरू करने का एलान कर दिया है ताकि पता लगाया जा सके कि क्या उससे अस्पताल में भरती कोविड के मरीजों के स्थती सुधरती है इसके साथ ही आर्ट सुनेट, इमबैटिव निब और लॉक कर दिया गया है, साथी दूसरे कॉंग्रिसी नेताओं की ट्विटर आईडी भी अन्लॉक हो गई है, कॉंग्रिस के एक नेता ने बताया कि राहूल गांधी के साथ ही पार्टी के वरश्मनेताओं के अकाउंट भी खुल गया है कोरोना वाइरस के खिलाफ सबसे ज़्यादा वाक्सीन लगाने के मामले में भारत शीर्श पर है, देश में एक तालीस करोर से ज्यादा नागरिकों को वाक्सीन दी जा चुकी है, साथी दूसरे डोज की संख्या भी बारह करोर के करीब पहुँच गई है, भारत के बाद अ असी शूर वीरों को ग्यालेंजरी अवार्ड से सम्मानित हिया जाएगा, स्वासमंत्राले के मताविक पिछले 24 घंटे में देश में कोरोना संख्रमन के 38,666 ने मामले सामने आए हैं, कोरोना के ने मरीज मिलने के बाद, अब देश में कुल संख्रमेतु की संख्या 3,21,56, 243 में पर पहुँच गई है, वहीं 478 लोगों की जान चली गई है, देश के पहले स्वादेश्वी ऐरक्राफ्ट क्यारियर INS विक्रांत के पहले सीट ट्राइल के बाद अब उमीद जगी है, कि अगले साल अगस्त में ये भारती नौसेना में शामिल हो जाएगा, 262 मीटर लंबे इस जगी जहाच की डिजाइन स्वादेश्वी है, जिसे भारत में बनाए गया है, ये देश रुक का सबसे पहला जहाच है, 1999 में पहली बार स्वादेश्वी ऐरक्राफ्ट कैरियर पर भारती नौसेना ने कामकरना शुरू किया था अमेरिका में भारत के राश्टर पिता महात्मा गांधी को सर्वोच नागरिक सम्मान यानिकी कॉंग्रेश्टनल गोल्ड मेडल दिया जा सकता है, संबन में अमेरिकी संसद में दुबारा प्रस्ताफ पेश किया गया है, जो न्यू यूर्क के एक संसद दे दिया है, जिसक के लिए सरकार को कुछ कानूनों में संचो धन करना होगा, इसके साथ ही डेटा सुरक्षा का फ्रेमवर्ट तैयार करना होगा मोधी सरकार ने हर साल 14 अगस्त को देश में विभाजन विभीश्री का दिवस के रूप में मनाने का फैसला दिया है, 14 अगस्त को विभाजन विभीश्री का स्पृति दिवस के तौर पर मनाने के संबन्ध में केदर के अधिसूचना भी जारी कर दिया है ग्लोबल वार्मिंग और जलवायो परिवर्तन को अब और नजर अंदाज नहीं किया जा सकता है जुलाई 2020 सितिहास का सबसे गर्म महीना बन चुका है पिछले 142 सालों से तापमान रिकॉर्ड की एजार है लेकिन किसी भी महीने का तापमान इतना ज्यादा नहीं था जितना जुलाई के महीने में था संगलोग सेवा आयोग ने 2021-22 में होने वाली परिक्षाओं भरती परिक्षाओं का शेडिूल जारी कर दिया है 2021 में कुछ नोटिफिकेशन भी जारी होने वाला है जिन में इंजिनिरिंग सर्विस 2022, कम्बाइन जियो साइंटिस्ट 2022 चामिल है इनके नोटिफिकेशन 22 सेतंबर को जारी किया जाएंगे वहीं 1 दिसंबर को CISEAC परिक्षा 2022 और 22 दिसंबर को NDACDS 2022 नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा इंडियन और कॉर्पोरेशन लिमिटेड ने अपरेंटिस के पदों पर भरती के लिए आवेदन आम अंतुरित के हैं इस वेकेंसी के तहट कुल 480 पदों पर भरतियां की जाएंगे इच्छोक और योगी मिदवार IOCL की आधिकारिक विपसाइट IOCL.com के माधियम से ओन्नाइन आवेदन कर सकते हैं SBI के बाद पंजाब नाच्रोल बांक ने अपने करोरो ग्राकों को बांकिंग धोखाधरी को लेकर अलर्ट जारी किया है प्रॉड एक लाख रुपे के लकी विनर होने का मेसेज भेज रहा है पंजाब नाच्रोल बांक ने अपने ट्विटर हैंडल पर कई तरह के अलर्ट का जिक्र गया है साथी एक ट्वीट जारी कर साफधान रहने की नसीहत दी है आखिरकार भगोडे कारोबारी विजय मालया का किंग फिशर हाउस बिखी गया इसे हैंदराबाद के प्राइविट डेवलापर्स रियल्टर्स ने बावन करोड रुपे में खरीदा है किंग फिशर हाउस को डेट रिकावरी ट्रिब्यूनल ने बेचा है बिकरी भाव अपने रिजर्फ प्राइस 135 करोड रुपे का लगभग एक दिहाई है अमेरिके दवा कंपनी जॉंसन एंड जॉंसन की सिंगल जोस वाली कोरोना वाक्सीन नवंबर या दिसंबर में भारत को बिल सकती है केंदर सरकार के तीन ने ग्रशी कानून के खिलाफ वांदोलन कर रहे किसारों ने देश के 75 स्वतंतरता दिवस पर प्रस्तावित अपनी ट्रॉक्टर परेड से एक दिन पहले श्रनिवार को हर्याना में जुंद के उच्छाना कला में परेड का रहासल किया है इस ट्रॉक्टर परेड का ने तर तो महिला किसान करेंगी महरास्टर के बाद पंजाब ने दूसरे राचु से आने वाले लोगो के लिए नई गाइडलाइन का आइलान किया है पंजाब में सोमवार से एंट्री के लिए फुल वाक्सिनेशन का सर्टिफिकेट या नेगेटिफ कोरोना रिपोर्ट दिखाना अनिवार है या थो कोरोना की संभावित तीसरी लहर को देखते वे यहाँ फैसला लिया गया है दिल्ली के बनेबाज उन्वुक्ट चंध जिन्होंने भारत को 212-19 विशुकप विजेता बनाये था उन्होंने भारती एक रिकेट से सन्यास की घोषना कर दी है चन्दने ऑस्ट्रेलिया के टाउंस विले में 2012 अंटर 19 विशुकाप फाइनल में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ जीत में महत्वपूर्ण हुमिका नभाई थी देश की नंबर वान भुबन ब्रेसलर रही विनेश फोका टोक्यो अलम्पिक में मेडल नहीं जीत पाई थी क्योंकि उन पर अनुशासन हींता के आरोप लगे थे जिसके बाद उन्हें भात्यकुष्टी संग द्वारा स्थाई रूप से नलंबित खर दिया गया है जिस पर उन्हां ने कहा कि जो मेरे लिए बोल रहा है उसकी वज़े से शायद खेल से दूर हो जाओ एक मेडल हारते ही लोगों ने मुझे निर्जीव समझ रिया है ट्विटर ने एक बार फिर से अपने अकाउंट वेरिफिकेशन प्रोग्राम को रोक दिया है जिसके तहर ट्विटर ने कहा कि इसका उद्देश यूजर को ब्लू बाज देने के लिए अप्लिकेशन और रिव्यू प्रक्रिया में सुधार करना है यह घोशना तब हुई जब ट्विटर ने पिछले महीने स्वीकार किया कि उसने अपने स्तारुजनिक सत्यापन कारिक्रम को फिर से शुरू करने के बाद गलती से सत्यापित फरजी खातो की छोटी संख्या वश्थाई रूप से निलंबित कर दिया था पुर्म IPS अधिकारी अमिताप छाकुर ने आगामी वधानसभा चुनाव में मुख्यमंत्री योगी अदितनाथ के विरुध चुनाव लड़ने का ऐलान कर दिया है उन्होंने कहा है कि मुख्यमंत्री योगी अदितनाथ ने अपने कारेकाल में तमाम ऐसे कारे किये हैं जिनके विरुध स्वरूप वो इस बार उनके खिलाफ चुनाव लड़ेंगे नेपाल में नेपाली कॉंग्रिस की सरकार है श्रेर बहादूर देवा को पीम बने बच्चों को जैसे ही टीका करन की सूची में प्रतिपध किया जाएगा वैसे ही कोमोर्बिडिटी पीडिद 12 साल से उपर के बच्चों को कोविड-19 के खिलाफ टीका करन पहले होने की संभावना है वाक्सीन पर सरकार को सलाह देने वाले कोविड-19 ग्रुप का मानना है कि स्कूल जाने के लिए हर बच्चों का टीका करन करने की जरूरत नहीं है देश अपना 55 स्वतंतिता दिवस मना रहा है जिसके तहट बिहार के मुखिमंद्र नितीश कुमार कड़ी सुरक्षा विवस्था के बीच कल स्वतंतिता दिवस के अफसर पर पटना की एतिहासिक गांधी मैदान में जंडो तोलन करेंगे इसको लेकर सारी तयारी पूरी कर ली गई है हाला कि इस दोरान कोरोना प्रोटोकॉल का पालन किया जाएगा बिहार में गंगा ने अपने पिछले सारे रिकॉर्ड को तोड़ दिया है गंगा के जलस्तर लगातार बढ़ रहे हैं जातिय जनगर्ना के मुद्धे पर हाली में मुख्यमंत्री नितीश कुमार ने पिएम मोदी के नाम पत्र जारी किया था रिम्स के मेरिसन विभाग के हेड बने प्रख्यात फिजीशियन डॉक्टर उमेश प्रसाद का अज सुबहने धन हो गया है मल्टिपर्ग मायलोमा नामा खदरनाफ बिमारी से जूच रहे थे करीब एक महीने पहले ही उनमें इस बिमारी की पहचान हुई थी ग्यात हो वो लालो प्रसाद यादब का इलाज कर रहे थे कल हमारे दुआरा पूछे गया सवाल का जवाब आप में से बहुत सारी यूजर ने हमें कॉमेंट करके दिया था उसके लिए आपका बहुत बहुत धनेवाद आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है नुन्नो कुमार, रंजीत थाकुर, ओम इसके अलावा हमारी टीम को और भी लोगों के जवाब अच्छे लगे हैं मगर समय क्या भाब की कारण हम उनका नाम नहीं ले पाई लेकिन आप हमारे सवालों का जवाब देते रहे हमकल आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे तो चलिए बढ़ते आज के सवाल की ओ से जुड़े रहने के लिए हमारी यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइक ओन दबाना ना भूलें धन्यवाद